वेल्कम फ्रेंड्स स्वागत है आपका अपने चैनल विशू टेक में आज हम बात करेंगे टाइप आफ सपोर्ट्स एंड टाइप आफ बीम्स की इस्टुडेंट्स को टाइप आफ सपोर्ट्स के भी सेमें बहुत कन्फूजन है तो हम बात सबसे पहले बात करते हैं सपोर्ट्स की तो पहला जो होता है वह हमारा होता है सिंपल सपोर्ट्स या इसी को हम क्या कहते हैं रोल्ड क्या कहते हैं इसी को हम कहते हैं रोलर सपोर्ट्स रोलर सपोर्ट्स दूसरा माई पास होता है वह होता है माई पास हिंज सपोर्ट कि हिंद्य सपोटस को हम पिंज सपोट्स भी कहते हैं ऍ क Burn नमर के जो आता है हमारा वह होता है उसे इस सपोट्स हम तीनोंस ट्रेफरेंस कि बनाने जा रहे हैं M Cinema Ferts देखना होता है वह होता है इन दोनों के बीच में सिंप्ली सपोट्स और हिंद्य सपोट एन दोनों के बीच में डीफरेंस दिखना होता है जैसा कि यह नाम से ही है fix supports तो सीधा सीधा इसका यह मतनब है कि कोई भी हमारी beam है fix supports के अंतर गट तो beam है वह beam किसी wall में fixed है fixed नाम से मैं इस यह हमारी Heck यह मलेजे कोई wall है wally mitad है wanna fix ह्वारीं quindi सपोर्ट हुई कौन इसी कौन शापोर्ट की बीम हो गई यह माई भी में कुछ सीघ्ल सिघ्ल सपोर्ट की थोगए तो हम ऐसी बीम को क्या कहेंगे एसको कहेंगे हम प्रिज्ड विश्ट harbour्ट कि से बीम जो में डिफरेंस हमको देखना है वह देखना है वह सिंपली सपोर्ट एंड हिंच तो सबसे पहली चीज इस पे जो भी लोड आएगा वो क्या होगा बीम्स के वाइटिकल लोड होगा लोड आल्वेज वाइटिकल वाइटिकल लोड होगे इसमें दो प्रकार के सपोर्ट हो सकते हैं कि पहला दो हमारा हुआ वक्स पे इसका पूरा नाम आपने दीकर होगा सिंपली सब्समताब यह हमारा हो गया है इसमें आगे भी इसका कुछ नाम है नाम क्या है क्व्न के ही फॉर्फ 시 दी किसलों हो रखा हुआ होगा इसके ओपर कोई बीम होगी हमारी मैं ऩिए यह आप बीम धुलर्समस तो यह यहां पर हमारा थोलरर दर लगेगा आप अच्छा देखी यहां पर भी जो लोड आएगा डिमस प्हाँ यहां पर एक छोटा सा पॉइंट जो मैं याद करने वाला होगा हमारी यह भीम इस पॉइंट पे अप एंड डाउन जा सकती है left and right and left move कर सकती है यहनि आगे पीछे खिशक सकती है और यह उपर निचे भी जा सकती है आगे पीछे का मतलब कहा हुआ दाए है और बाएं यह भीम क्या हो सकती है, इधर भी जा सकती है और vertically उपर भी उट सकती है ये mane points है, जिसको हमको याद रखना है इस beam के supports के लिए, another जो हमाई पास beam है • हutz काईब सी है ?ซरी हो हो है hinged beam hinged beam की भात करें ? excess hinge supports का मतलब का होता है ? कोई भी हींज हो, किसी एक point पे hinge किगी हो जैसे कोई मिअंगी है यह हिंग सिभी में हिंग किसी points पे hinge हो हिंग यह हूँ हमारा यह हुआ यह कुछ ऐसा बना मदब हम इस points पर हिंग कर देते हैं और इस प्रताद का से जो भी supports होंगे उसे क्या कहोंगे हिं। यहां पे हम thiOR करते हैं तो यहां ठीए टोटा से डिफरेंस है हम यहां तक बात क्या कहते था लोट always वेज़़ यहां पर क्या होगा टिने एक्षन लोड होगा में भी लोड़ यह भीधिध्यर हो सकता है और यहां पर यह जो लूड़ लग रहे हैं verticals नहीं होगे हमेशा क्या होगे load load जो होगा हमारा not vertical not vertical अब इस condition में जो हमारा load होगा वो not vertical है जब not vertical तो यह छोड़ा सा difference not vertical का मतलब अब यहाँ पर जो beam होगी वो ना तो left right जा सकती है means left और यह माझे right और यह left तो ना तो यह left जा सकती है ना तो up and down अब आप and down की जो condition होती है वो भी यह follow नहीं करती है means थोड़ा सा जो difference था वो इतना था कि इसमें beam उपर नीचे नहीं जा सकती दाइबाई नहीं किसकती परन्तु हमारा क्या होता है simply supports में simply supports की बात करें तो उसमें our beam जो जो दोलर support होते हैं वो उपर नीचे भी जा सकते हैं तथा दाएबाईबाईबी किसकते हैं इसमें क्या होता है केवल हमारा जो कोई भी dude होता है माने बात कर दो यह doing support है तो तो केवल घूम सकता है अपने place पर मुझ सकता है इस पर आज इन इस बेर नेश्ट वीडियो में मैं बात करूंगा टाइप आफ बीम्स की तो नेश्ट वीडियो थाइंक्स फर सिंग इस वीडियो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल विशू टेक एंड लाइक तो ज़्यू करना यार पसंदार आओ तो अच्छा लगेगा